स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। HAL यानी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ से आईटीआई पास आउट कैंडिडेट्स के लिए 2024-25 के लिए एक अप्रेंटिसशिप जारी की जा चुकी है, जिसके की फॉर्म 22 फरवरी से स्टार्ट हो चुके हैं फिलअप होने और फॉर्म भरने की लास्ट डेट होगी 10 मार्च 2024। तो अगर आप लोग यहाँ पे HAL का एवियोनिक्स डिवीजन कोरवा अमेठी में है, जो कि यहाँ से अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं, तो आप लोग ये फॉर्म भर सकते हैं। फॉर्म भरने में अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो यहाँ पे फॉर्म जो होगा ना, उसे एक एक्सेल सीट के माध्यम से भरना है। यहाँ पे एक एक्सेल सीट दी गई और बाद में इस एक्सेल सीट को आपको मेल करना है। एंड यहाँ पे एडवर्टीजमेंट है, पहले इसको देख लेते हैं। अगर आप लोग इसमें इंटरेस्टेड हैं फॉर्म भरने के लिए तो पूरा वीडियो देख लीजिए। एंड अगर आपको लगता है यस आपको भरना चाहिए फॉर्म, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में एक बार यस करके लिख दीजिएगा। हम आप सबके लिए स्टेप बाय स्टेप कैसे एक्सेल सीट आपको फिल करना है, फिर उसे कैसे मेल करना, उस पर भी एक डिटेल वीडियो प्रोवाइड कर देंगे, जिससे आप अपने मोबाइल फ़ोन से बिना किसी मिस्टेक के फॉर्म भर सकें। चैनल पर नया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आप सब लोग दबा लीजिएगा एंड साथ में वीडियो को लाइक और शेयर करेंगे तो हमारा भी हौसला बढ़ेगा। और ऐसी सभी अपडेट, इन्फॉर्मेशन और पीडीएफ के लिए आप जुड़ सकते हैं tech study ITI Telegram channel पे। डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे दी है, वहाँ से आप उस पर आ सकते हैं। तो ये है HAL avionics division Korwa Amethi UP का डिटेल नोटिफिकेशन 22 फरवरी 2024 को जारी किया गया टेक्निकल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट कोरवा की तरफ से। हिंदी इंग्लिश दोनों में है। सबसे पहले यहाँ आपको बता दें, सिर्फ एनसीवीटी कैंडिडेट्स एलिजिबल होंगे और जिन्होंने 2021, 22 या 23 में आईटीआई पास किया है वही यहाँ पे अप्रेंटिसशिप में अप्लाई कर सकते हैं। आप सबको पता है एमएसडीई के नए नियमों के अनुसार अब आईटीआई अप्रेंटिस का जो एनएसी सर्टिफिकेट है वो वन ईयर के एक्सपीरियंस के इक्विवेलेंट माना जाएगा। अभी रिसेंट में ये नोटिस आया, उसके बाद आईआरईएल की वैकेंसी आई, उसमें क्लियरली लिखा भी है कि अप्रेंटिसशिप हो या एक्सपीरियंस हो दोनों चलेगा। तो ये एक बहुत बेहतर चीज़ है। अब आप लोगों को अप्रेंटिसशिप ज़रूर कर लेनी चाहिए। अगर आप अच्छी तैयारी या अच्छा कुछ और नहीं कर रहे हैं तो एक साल आपको अप्रेंटिसशिप ज़रूर करना चाहिए मेरे हिसाब से। यहाँ पे अगर ट्रेड की बात करें तो इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक की वैकेंसी है, इलेक्ट्रीशियन है, fitter, turner, machinist, instrument mechanic है, आरएसी है, डीएमएम है, कोपा है, मशीनिस्ट ग्राइंडर, एमएमबी। आप सब लोग बार बार कहते हैं कि यहाँ पे एमएमबी का, कोपा का, एमएमबी का, ठीक है, ग्राइंडर का, इन सब का नहीं आता वैकेंसी। डीएमएम का देखिए आने वाला आ गया HAL में, ठीक है। इलेक्ट्रोप्लेटर है, वेल्डर गैस एंड इलेक्ट्रिक है, पेंटर जनरल भी है। इसके अलावा स्टेनोग्राफर, सेक्रेटेरियल असिस्टेंट इंग्लिश की भी पोस्ट निकाली गई है। आईटीआई के टोटल 15 ट्रेड यहाँ पे एलिजिबल हैं जो कि फॉर्म भर सकते हैं। एंड यहाँ पे योग्यता क्या मांगी गई है देख लीजिए, तो fitter, turner, machinist, machinist grinder, electrician, DMM, mechanic motor vehicle के लिए साइंस साइड में आपने यहाँ पे टेन प्लस टू शिक्षा पद्धति के अनुसार हाई स्कूल पास किया, मतलब हाई स्कूल आपने विज्ञान व गणित विषय के साथ पास किया हो, साथ में आपने एनसीवीटी से आईटीआई किया हो, 21, 22 या 23 सत्र में आपने आईटीआई पास किया हो।
Electronics mechanic, instrument mechanic, RAC, electroplater, COPA and steno के केस में आपने अगर आर्ट साइड से भी हाई स्कूल की, आर्ट या साइंस कोई भी चलेगा, साथ में आपने आईटीआई किया है तो आप फॉर्म भर सकते हैं। पेंटर जनरल और वेल्डर गैस एंड इलेक्ट्रिक के केस में आपने आठवीं पास की हो, साथ में आपके पास आईटीआई हो एनसीवीटी से 21, 22 या 23 में, तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं। एज लिमिट की अगर बात करें तो 9 मार्च 2024 तक आपकी मैक्सिमम एज 27 साल होनी चाहिए। इन केस ऑफ ओबीसी 30 साल, in case of SC ST 32 साल तक की एज में आप फॉर्म भर सकते हैं। पीडब्ल्यूडी कैटेगरी केस में आपको यहाँ पे 10 साल की छूट मिल जाती है। पीडब्ल्यूडी में एससी एसटी है तो 15 साल, ओबीसी है तो 13 साल की छूट मिल जाती है। कुछ सामान्य निर्देश दिए गए हैं। सबसे पहले तो आपको apprenticeship India dot G O V dot in पर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो इस पर रजिस्ट्रेशन कर लेना है एंड अपना रजिस्ट्रेशन नंबर आपको एप्लीकेशन फॉर्म में लिखना भी होगा एक्सेल शीट में। एक्सेल फाइल जो कि एप्लीकेशन फॉर्म है उसे आपको सावधानी से भरना, अगर वो इनकम्प्लीट रह जाता है तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। उसे भर लेने के बाद आपको जो एक्सेल फाइल है उसको T T I dot Korwa at the rate H L dot H L dash India dot co dot in पर भेज देना है। सिर्फ एक्सेल फाइल को भेजना है, कोई पीडीएफ कुछ भी आपको और नहीं भेजना है, ठीक है। एच एल में जो कर्मचारी काम कर रहे हो या सेवानिवृत्त या मृतक कर्मचारी के आश्रित बच्चे हों या पत्नियां हों, पत्नी हो, तो वो जो है यहाँ पे जो प्रोफार्मा एम्प्लॉय वार्ड वाला उसे भी साथ में अटैच करके भेजेंगे, ठीक है। यहाँ एक चीज़ और लिखा है, देख लीजिए, अपूर्ण रूप से भरे हुए आवेदन पत्र या संलग्न एक्सेल फाइल के अतिरिक्त कोई भी अन्य फॉर्मेट होगा या डॉक द्वारा आप भेजेंगे तो फॉर्म आपका रिजेक्ट माना जाएगा, ठीक है। अभ्यर्थियों से अनुरोध है आवेदन सिर्फ एक्सेल फाइल भेजें एवं एच एल वार्ड अगर लागू है तो भेजें। कोई भी शैक्षिक योग्यता से संबंधित कोई डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे नहीं भेजना है, ठीक है। ईमेल भेजने की अंतिम तिथि क्या है? 9 मार्च 2024। 9 मार्च के पहले पहले आपको मेल सेंड कर लेना है। मेल सिर्फ एक ही बार भेजें, अगर एक से अधिक बार भेजते हैं जो अंतिम बार वाला भेजा गया आवेदन होगा उसी को स्वीकार किया जाएगा, ठीक है। मेल को सिर्फ ओनली मी यहाँ पे है, ठीक है, सेंड there only मी सिर्फ एक बार भेजना है, वो थोड़ा सा मिस्टेक है इंग्लिश में। एंड इसके अलावा यहाँ पे ध्यान दीजिए, सेंटर ऑफ एक्सीलेंस अगर आपका है तो वो यहाँ पे एलिजिबल नहीं है। आईटीआई अगर आपका इस टाइप का सर्टिफिकेट से है तो सिर्फ एनसीवीटी एलिजिबल है। इसके अलावा चयन प्रक्रिया की अगर बात करें तो 100% मेरिट के बेसिस पे होगा। दसवीं का 70% लिया जाएगा और आईटीआई का 30%। मतलब मान लीजिए आपका दसवीं में 90% है और आईटीआई में 80% है तो 70% मतलब होता है इसका 63 मार्क्स, इसका 30 मतलब होता है इसका 24 मार्क्स। इस तरह से आपका परसेंटेज कैलकुलेट करके मेरिट बनाई जाएगी।
मानदेय जो आपका अप्रेंटिसशिप एक्ट है उसके अकॉर्डिंग सतहत्तर सौ से आठ हज़ार पचास रुपये होगा। एंड यहाँ पे जो सिलेक्टेड कैंडिडेट्स होंगे उन्हें यहाँ पे HAL की वेबसाइट पे पब्लिश किया जाएगा। उसके बाद आपका डीवी होगा, मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट देना होगा। उसके बाद आप फाइनल यहाँ पे सेलेक्ट होंगे तो आपको पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट भी अपने स्थानीय निवास का देना होगा। जो भी कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट होंगे उन्हें सारे डॉक्यूमेंट्स लेके वहाँ पे डीवी कराना होगा जाके। वो मेल के माध्यम से भी हो सकता है, फिजिकली भी आपको बुलाया जा सकता है, वो चीज़ें बाद में यहाँ पे आपको बताई जाएंगी। कब कब हो पाएगा आपका सिलेक्शन, कब इसकी मेरिट लिस्ट आ सकती है, उसको भी यहाँ पे ऑलरेडी पहले से दिया जा चुका है। तो आप लोग यहाँ पे देखिए नीचे जो है दे दिया गया है टेंटेटिव डेट, नौ मार्च तक फॉर्म भरना है। आठ अप्रैल को जो है कैरियर सेक्शन में यहाँ पे जो चयनित अभ्यर्थी होंगे उनकी घोषणा हो जाएगी। एंड डीवी आपका कोरबा में ही होगा यहाँ पे नौ अप्रैल से सोलह अप्रैल के बीच। उसके बाद आपका अप्रैल सोलह अप्रैल तक डीवी होने के बाद आप लोगों का मई में ज्वाइनिंग भी इसमें हो सकता है। तो ये सारी डिटेल यहाँ पहले से दे दी गई है। अब बात करें अगर इस अप्रेंटिसशिप के फ़ायदे की, तो देखिए फ़ायदा ये होगा आपको कि आप थोड़ा काम सीखेंगे HAL में। बाकी HAL में जनरली वैकेंसी में अप्रेंटिस को वेटेज बहुत कम दिया जाता है, अभी तक नहीं आई ऐसी वैकेंसी, मैक्सिमम तो अब कॉन्ट्रैक्ट बेस पे आ रही है। लेकिन हाँ, जो एन ए सी सर्टिफिकेट होगा आपका, अब वो वन ईयर के इक्विवेलेंट होगा अब एक्सपीरियंस के। तो बहुत सारी ऐसी नौकरी आती है जिसमें I T I plus one year experience मांगा जाता है, स्पेशली एक वर्षीय ट्रेड की, उनके लिए बहुत बेहतर हो जाएगा। तो अगर आपका इसमें हो जाता है, आप करना चाहते हैं, तो आपको अप्रेंटिसशिप जरूर ज्वाइन कर लेनी चाहिए। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना। मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में। फॉर्म भरने का वीडियो अगर आप सबको चाहिए तो कमेंट सेक्शन में एक बार यस करके जरूर लिखिएगा। ये Official website है, इसका लिंक भी हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दे रहे हैं। ये एक्सेल सीट आपको डाउनलोड करके दिखा भी देते हैं। ये देखिए कुछ इस तरह से एक्सेल सीट खुलेगी, इसको लाइट थीम में कर लेते हैं, थोड़ा सा अच्छा लगेगा। ये ऐसा एक्सेल सीट है, यहाँ आपको सब फिल करना रहेगा, ठीक है। जो आपका यहाँ पे डेटा हो उसे आप, जैसे आपका जो नाम हो उसको आप यहाँ फिल करेंगे। यहाँ जैसे आपको ट्रेड पहले सेलेक्ट करना है, ये ट्रेड आ गया, ड्रॉप डाउन से आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक। रजिस्ट्रेशन नंबर आपको यहाँ पे फिल करना पड़ेगा। इसी तरह से नाम है, फादर्स नेम, पूरी एक्सेल सीट जो है ना इसे आपको कंप्लीट करना है और इस एक्सेल सीट को फिर आपको भेजना है, ठीक है। सिंपल यही तरीका है। सेपरेट एक वीडियो हम बना देंगे जिससे आप लोगों को आसानी होगी। मोबाइल में थोड़ा सा एक्सेल सीट पे काम करना टफ होता है, तो आप लोग चाहें तो इसको साइबर कैफ़े अगर लैपटॉप या कंप्यूटर पे कर लें तो और बेहतर है। वैसे हम आपको बता देंगे मोबाइल फ़ोन से भी करना, जिससे आप आसानी से कर पाएंगे। Thank you.